नमस्कार दोस्तो वेलकम तो उन्नती कंपर्टीशन क्लासिस आज के इस वीडियो में मैं आपसे बास करूंगा घटना चक्र बुक के बारे में इस बुक के हमने बहुत सारे पार्ट इस चैनल पे अप्रड़ खड़ चुके हैं आप प्रेलिस्ट में जाएए और इससे सारे वीडियो का लाब ठाइए आज मैं इस वीडियो में बास करूंगा आपसे मद्धेकालीन भारत के बारे में यह होगा इसका पार्ट 3 इससे पहले पार्ट 1 पार्ट 2 मद्धेकालीन भारत से सम्द्धित हम लोग अप्लोड कर चुके हैं चलिए सुरू करते हैं देखे क कुशन नमबर वन में हमसे कह रहा है कि निमलिकित में से किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नीव पड़ी मतलब एक कौन सा वार हुआ जिसके बाद भारत में मुगल सामराज्य इस्थापित हुआ या कि मुगल राज्य की नीव रखी गई ठीक हैं बात कर रहा है भारत की हमारे सामने चार options हैं प्लासी का जुद ताली कोटा का जुद पानी पत का पर्थम जुद या फिर हल्दी खर्टी का जुद देखिए ये questions आपके exam के point of face से बहुत important है ये questions आपके MTS exam 2001 में पूछा गया है तो इसका right answer है पानी पत का पर्थम जुद अब बात करते हैं कि पानी पत का पर्थम जुद कब हुआ था अगर आपसे ये पूछेगा तो आपको ये date pen down करनी है इसको right down करना है इसको लिखना है इस वीडियो को pause करके इसको तुरंट अभी आपको याद करना है तो इसकी जो date है वो है 21 अप्रैल 1526 बढ़ते हैं question number 2 की ओर question number 2 है हमारे सामने के दिनली में मुगल समराज्य के निव निमकित में से किस लड़ाई के पैणाम स्वेरूप होई देखें क्या होता है exam में कि वो आपसे question जो पूस्ता है जो भी questions आपके सामने put up करेगा तो उस case में केवल इतना ही होगा कि वो language थोड़ी सी change कर देता है ठ चलिए मैं आपको श्रमरबन दिखा देता हूं इसमें बुशा की भारत में मुगल राज्य के निव कैसे पड़ी कौन सी युद्र के बात पड़ी और इसने तुरंद बोला दिल्ली में देखें दिल्ली जो है भारत का ही एक अंग है तो इसने भारत का नाम ना लेते हुए इसमें बात करी दिल्ली में दिल्ली में मुगल समराज्य की निम्रिकित में से किस लड़ाई के पहिणाम स्वर्व पड़ी तो सकराइट आंसर क्या होगा पानी पत की पहली लड़ाई और ये कब हुई थी तुरंद का बताए मुझे ये कब हुई ती लीजिए मैं वीडिय करी थी सबसे पहले मुगल समराज्य की इस्थापना हुई थी वह स्टेट थी दिल्ली बढ़ते हैं कोशन नंबर थी के ओर अगला कोशन है भारत में मुगल सत्ता की स्थापना किस लड़ाई के बाद हुई ठीक है मुगल सत्ता की स्थापना पूच रहा है देखिए थोड़ी से लैंगज इसमें चेंज़ गर दी अगें बात कर रहा है मुगल सत्ता मुगल समराज्य मुगल समराज्य के नीव कोई थी पूश्य नुम्र फोर में हमसे कहता है कि निमने में से इसका अपने समकाली मुगल बादस्रा के साथ मिलान गलत हुआ है ठीक है याद अखना हम लोग जब एक्जाम देते हैं तो एक्जाम में क्या करते हैं मैक्सिम बच्छे कंफ्यूज हो जाते हैं तो यहां पर कह राइट नहीं कहा रहा है गलत कह रहा है तो गलत होगा आपका राणा सांगा बाबर के सांथ ठीक है जुभार जुझार सिंग साह जहां जस्वन सिंग औरंज ये भी सही बड़ रॉंग जो आंसर है वो है आपका मिलान जो गलत है वह किट्छिरा चोहान का अख़ब के ये पूरी तरह से गलत है कोशन नमर फाइज है कि किस मुगल सासक ने भारत की वरजपतियों और प्राणी जगत रित्यों और फलो का विसाद या विसाद विवन अपनी दैने दिन मतलब डैरी में दिया है तो इसका राइड आंसर है बाबर कोशन नमर 6 भारत में सबसे पहले तोप खाने का परियोग किस में करा था जो तोप होती है जिसे हम लोग किसी के उपर अटैक करते हैं और ये जो होता है तोप एक बहुत बड़ी तबाही का बहुत बड़ा रिजर होता है तो ये किस में किया था तॉप खानव का पड़्यों किस ने करा था यह करा था बाबर ने Qixaziękuję No. 7 कि बात करें आबसे कि खानवा का युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किये जाने वाला रजपूर्द या फिर राज़त कौन था या फिर अपसे यह पूशा है कि खानवा की युद में अबावने के हराया था राजित का मतलत क्या होता है राणा तो इसका राइट आंसर होगा राणा सांगा और ये खानवा का दा और आप पूशें कि खानवा का दा तो उसका राइट आंसर क्या होगा वहोगा 17 March 15, 27 बेख देइख 7 सेखील! जब वह में आपको बात बात जाहता हедь आप कभी भी कोई पीचीज स्टड़ी करते हैं कोई भी चीज अगर आप इस टारी करते इंऑ सुनते हैं देखते हैं तो अगर जो चीज आपको नहीं आती है उसको pen down करने का पहली बात तो अपक्ष्ट करें ठीक है उसको pen down करना है देख्ञे एक बार आपने वीडियो वाच करा वीडियो वाच करने के बाद में आप 23 को अपने क्लोज कर दिया लेकिन जब तक रिविजन नहीं होगा तक इस व कुझे र demolडक होड़ते हैं आपको यह लिखना चाहिए चाहिए यह पता होना चाहिए आपको यह इवारग किस-की की ती तो बेंस्तिक अपने शौर्टेस बना चली जाए यह आपके लिए कांपी यसे खिना बढ़ते हैं डल् direction वो हुई थी आगरा में ठीक है आप याद रखेंगा बाबर की जो डायत हुई थी वो कहां पे हुई थी आगरा में और ये कब हुई थी आप से बात करें तो 26 दिसंबर 1530 यस्वी को आगरा में हुई थी प्रारंब में उसे नूर अफगान मतलब जो आज का है आपका आराम बाग में दफनाया गया था पर दो बाद में उसे काबूल में उसी के दोरा चुने गई इस्थान पर दफनाया गया था ये उसकी मंसा थी कि फिलाल उसको हमेशा के लिए उसको काबूल में दफनाया गया बट कंडिशन कुछ ऐसी थी कि बाबर की मिट्टू के बाद में फिलाल उसको दफनाया गया नूर अफगान में जो है राइट नाव बरतमान में पड़ता है अराम बाग में दुबारा उसकी बॉड़ी को निकाला गया उस इस्थान से उसको शिफ्ट करा गया कहां पर काबुल में तो आप याद रखीगा काबुल काफी फेमस जगह है और 26 दिसमबर 1530 को यह हुआ क्या हूआ बाबर की डैथ बढ़ते हैं कोशन No.9 कि हूम नामा की रचना किसने करी थी बात करते हैं हमायो नामा की रचना किसने करी थी एकचली यह इसकी क rounding ती हिमायो की यह कdzyन ती जिसका लूपधन गुल-बदन वेगं उसने इसकी रचना करी थ और ये question से एक्जाम में कई बार पूचा ता है यह आप देख रहे हैं असामने कि यह MTS के एक्जाम में पूछा गया है उसके बाद में आपका का आने वाले बीड़ के एक्जाम है यह वहाँ पर भी question कई बार पूछा गया है यहाँ पे दिखाया नहीं गया लेकिन यह आपके एक्जाम पे पॉंटर वे से बहुत इंपॉटेंट है ठीक है बढ़ते हैं कोशन नमबर 10 की और फिलाल दिल्ली में पुराना किला का निर्मार किस सासक के सासनकाल में हुआ था याद रखेगा बात कर रहा है डैली की डैली में पुराना किला का निर्मार किस सासक के सासनकाल में हुआ था तो इसका राइट आंसर होगा हुमायो और यह कब हुआ था बात करते हैं इसका निर्मार कब हुआ था हुमायो के द्वारा हुआ था यह तो सही है लेकिन बात करेगा आपसे कब से कब तक हुआ था तो 1533 से 1538 के बीच में जो बच्चे स्टेट PCS की त्यारी कर रहा है पेलिंस एक्जाम में ये कोशन कई बार पूछा गया है UPPSC का एक्जाम आपका होने वाला है तो जो जुलाई में है डेट अभी इसकी डिकलेट नहीं हो पाई है लेकिन फिर भी मैं उनसे कहना चाहूंगा इसको आप बड़े ध्यान से सुनिए समझिए और इसको याद करियो बढ़ते हैं कोशन नमर 11 के ओर I hope आपको ये वीडियो सुन में आ रहा होगा डिस्पेले भी कुछ साफ होगा कोशन नमर 11 हमसे कहता है कि हुमायू को किस लड़ाई में पराजय के बाद भारत से भागना पड़ा भारत से उसे 9-11 होना पड़ा ठीक है कौन सी लड़ाई के बाद खानवा के युद के बाद कन्नोज के युद के बाद पालिपत के युद के बाद या फिर गोगरा के युद के बाद तो इसका राइट आंसर होगा आपके सामने बी कन्नोज कन्नोज का युद हुआ था वो कब हुआ था ये डेट आप लिख लिए ये डेट है 17 मई 1540 को और इस युद में सेरसा ने हुमायो को पराजित कर सिंगासन पर कबजा स्ताफित करा ठीक है किसले किसको हराया याद रखिएगा ये जो वार हुआ सेरसा वर्सिस हुमायो के बेश में कब हुआ था 17 मई 1540 को कौन से युद की बात कर रहा हुँ मैं आपसे इसमें कितनी थी वो हमसे पूछ रहा है मतलब जब इसका राज्य विशेक हुआ राज्य तिनक हुआ जब इसको राज्य बनाया गया देखे 13 वर्स इसकी उमर थी सबसे छोटी उमर में राज्य विशेक किसका हुआ कभी-कभी आपसे एक्जाम में ये कोशन भी पूछ लेता है तो इसमें राइट आंसर अपका होगा अकबर और ये उमर इसकी क्या थी इसकी उमर थी 13 वर्स ठीक है 13 एर इतनी छोटी सी उमर में इसका राज्य विशेक हो गया इसको राज्य के बारे में जानकारी नहीं थी युद्र के बारे में उसको ज़ादा ध्यान नहीं था फिर भी वनस के चाप से वनसर्च के साप से राज्य विशेक इसका ही होना था और राज्य विशेक ही हुआ अकबर का ही हुआ और मातर कितने वर्स में 13 वर्स में बास्तेविक इसकी उमर आप से पूछे तो इसकी जो उस समें रियल इमेज रियल जो इसकी एस थी जिस समें इसके मात्री पर तिलक लगा था और इसके सर पर जो एक राजा का जो मुकुड होता है वो रखा गया था वो उमर थी तेरा वर्स चार साल ठीक है इतने कम उमर में इसको राजा बनाया गया था अकबर को बढ़ते हैं कोशन नमर 13 की और सती पर्था को निरु उच्साहित करने वाला मुगल समराथ कौन था ये था अकबर कोशन नमर 14 अकबर के सासन में महाभारत का पार्शियन भासा में अनुवाद किया गया था वह किस नाम से जाना जात है देखिए अकबर के सासन काल में महाभारत का एक पार्शियन लैंग्वेज में इसका अनुवाद हुआ ठांसलेट हुआ ठीक है अब ट्रांसलेट होने के बाद में इसका नाम चेंज कर दिया ठीक है ठांसलेट होने के बाद में मतलब महाभारत का जब पार्शियन भासा म नाम क्या था याद रखीगा इस questions को वीडियो को pause करिए तुरंट और ध्यान से इस वीडियो को अपने मन में कम से कम चाल से पांच बार इसको दोराइए और अपने आप से commitment करिए कि हाँ यह questions मुझे अभी तुरंट जयाद करना है इसको मुझे स्क्रिप्ट नहीं करना है ठीक है देखिए इसके जो नाम था वो था रजम नामा रजम नामा थोड़ा सा इसके डिटेल के बारे में मैं को बताना चाहूंगा कि अकबर के आदिस से भारत के विबन भागों का फार्सी में रजम नामा नाम से अनुआद अब्दूल कादिर ब तो काफी साल आपको लग जाते हैं उसके बाद में यह दंग से खतम हो पाती है तो इसका ट्रांसलेट करना इतना इज़ी काम नहीं था तो इसका जो ट्रांसलेट करा काफी सारे लोगों ने मिलके करा अब बास करता हूं मैं अगले कुश्शन की रजम नामा देखिए अग तो तब भी आपको डरना नहीं है ठीक है बेकुल भी बस थोड़ा सा अपने अंदर सयम पेशेंस बना के रखिए अदेखिए जैसे अब कुश्चना 15 मों से कह रहा है कि रजम नामा निमलखित में से किसका फार्सी अनुवाद है ठीक है देखिए पार्सियन होता है फार्स ठीक है फार्सी भासा में अनुवाद किस में करा था तो देखिए रजम नामा में ने मिलखित अनुवाद है ठांसलेशन है तो यह महावारत की ठीक है अब देखिए आप से कोश्चनमर फ्रोटीन में अगर इस पार्सी भासा की लिए पर अगर वह यूज कर लें आपसे फ skills develop करें ठीक है यह नहीं कि कुशन जैसे देखा तो आपकोई आपको चाहिए अपने डिस्प्लेए पर ठीक है एक्जाम जो देंगे online जब भी आप देते हैं तो आपको यह नहीं कि आपको सेम डिस्प्ले में कोशन्स वही सेम मिलेगा थोड़ी बत language change हो जाती है चिल, सांत रही है, काम रही है खूल रही है, exam में तुरंत आपको अंदर ये skills डवलप नहीं होगी, अभी से त्यारी करोगे फिर जाके आपकी बात exam में बनेगी जैसे बात करते हैं, 15 में देखो इसमें simple हमसे पूचा है, कि फारसी अनुभाद में हमने पढ़ा है पारसी अनुभासा हमको नहीं पता कि पारसी अनुभासा जो होती है वो फारसी भासा होती है अब दोनों में अगर हम लोग connectivity नहीं बनापा रहे हैं तो हम ये questions skip करके आएंगे question number 15 मतलब अगर हम लगा के आते हैं तुका मारके आते हैं तो negative marking हम लोग gain करेंगे negative marking gain करेंगे तो आपकी cut off touch नहीं हो पाएगी cut off touch नहीं हो पाएगी तो आगे की कहानी आप खुद बनाएए ठीक है समझदार को इसारा काफी मैंने आपको इसारा कर दिया बढ़ता हूं question number 16 के ओर रामायड का अनुवाद फार्सी में किसने करा था देखिए रामायड का अनुवाद फार्सी में किसने करा था महाबारत के बारे में अभी हमने देखा अब हम बात करते हैं फिलाल रामायड के बारे में देखिए रामायड का जो अनुवाद करा था फार्सी में वो करा था बदायूनी ने ठीक है इसको बोलते है बदायूनी ठीक है इसको लिख लिजेगा ये हुआ था 1589 में ये करा था अब्दू siya दिशा अब्दू कादिर इसका पूरा नाम याद रखना इसका नाम है पूरा अब्दू कादिर बदायूनी ठीक है चलिये बढ़ते हैं कोशन नमर 17 के हो कोशन मर 17 हमसे कह रहा है कि अक्मर ने पंच महल का निर्माण लोग यहां पर पंच महल कि जो खंबो के लिए विख्यात है अगर आप ने में अग्र आप आपने कभी कपले खIGHT वे चाहर शाहिए अगर आप नहीं है तो कि अगर आप यहाह परधेए तो एक वाट ज़्लिंगे जिस तरह से जो बच्चे दिल्ली में रहते हैं उनको उनके लिए लाल किला काफी इंपॉर्टेंट है जामा मस्जिद का फी इंपॉर्टेंट है तो जी तरह से मैं चाहूंगा आपसे कि अकबर ने 5 मैल कराया था जो खंबो के लिए विख्यात है अब देखें यहां से कोश् इस अग्जाम में लूज हो तो डैम शूर आपकी maximum negative marking आपकी gain हो गी जाब रुखना कि maximum आप लोग negative marking gain करके आ रहे हैं negative का आप लोग अपने सरो पर एकests पिटारा लेकर के आ रहे हैं तो ऐसी गलती प्रीज मत करिएगा मैं आपसे कहना चाहूंगा और इस वीडियो को पॉस करिए और इसको नोट करिए देखिए ये विख्यात है विख्यात तो है ठीक है खंबो के लिए लिए कहां पर है ये है फत्यपुर सिक्री में अकबर में पंच महल का निर्मान फत्यपुर सिक्री में करवाया था और ये क्या है ये है एक्चली पिरामिड के अकार का पांच मंजिला भवन ये नालंदा के बोध विहारों की पेना पर अधारित था अब बात करते हैं कोश्चा नमबर 18 की ओर कि अकबर की जीवन कथा लिखी थी किसने निमनौक्त मतलब निमनौक्त में से किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी उसका नाम क्या था उसका नाम था अबुल फजल देखे अबुल फजल जो था वो अकबर के 9 रतनों में से एक था और इसने जो लिखी थी उसका नाम था अकबर नामा अकबर के ओपर जीवनी लिखी थी वो उस जीवनी का नाम था अकबर नामा और इसी बुक को जो ये बुक लिखी गई थी इसी बुक को तीन भागों में डिवाइड करा गया था कितने भागों में डिवाइड करा गया था तीन भागों में ये आपके लिए UPPSC PELIMS MPPSC PELIMS और जो भी स्टेट के एक्जामस होते हैं PELIMS में स्टेट PCS के वहाँ ये कुशन से पूछता कि अग्बर नामा को कितने भागों में डिवाइड करा गया है कितने खंडों में विभाजित है कितने भागों में विखंडित है विभाजित है डिवाइड है वो कुछ भी बूछ सकते है आपसे आपको याद रखना है अगवर नामा मतलब तीन भागों में ये डिवाइड थी इसका अंतिम भाग मतलब तीसरा खंड का नाम क्या है तिसरे खंड का नाम रखा गया था आईने अकबरी याद रखेएगा तिसरे खंड का नाम क्या था उसका आईने अकबरी चलिए कोश्चन नमबर 19 की ओर सूपरसिद संगित तक गया तांसे और बैजुबावरा किसके सासन काल में सुविख्यात थे अकबर के नौरतनों में से ये भी थे तो इसका नाम है अकबर कोश्चन नमबर 20 कोश्चन नमबर 20 है आपके सामने की अपने काल का महान समीन तक गया है तांसे इसके दरबार में था देखिए उपर ओले कोश्चन को अपने पढ़िए एक बार इसने बोला कि तांसे और बैजुबावरा किसके सासन काल में सुविख्यात थे जिसके काल में सुविख्यात थे तो उसी के काल में उन्होंने काम करा होगा उसी के मनलब दरबार में उन्होंने अपनी सेवा दिये होगी, अगर 19 का अंसर, अगर C अकबर था, तो 20 का अंसर क्या, A होगा, जहांगीर होगा, नहीं ना, तो common सी बात है, तो यहाँ पर एड़ा अंसर क्या होगा, अकबर, बढ़ते हैं, question number 21 की और, question number 21 हमारे सामने है कि, वह परसिद जैन विद्ध्यान, कौन है, जिसका अकबर, बहुत ही सम्मान करता था, बहुत ही respect करता था, अकबर, देखिए, अब देखिए, यहाँ पर क्या होगा, अकबर, बीरबल, ठीक है, अकबर, बीरबल, लेकिन, यहाँ पर क्या है, अकबर, maximum, जो respect करता था, वो करता था, बीरबल का, दोनों की बीच में 36 कापड़ा था दोनों एक उसे के काफी मतलब वैल फिशर थे दोनों एक उसे के respect करते थे बट कहीं न कहीं अकभर की अगर आप स्टोरी पढ़ते हैं तो वहाँ आप देखिएगा कि अकभर मैक्सिमम बीरबल को कहीं न कहीं उसकी परिक्षा लेता था उसके मन में कहीं न कहीं न कहीं यह था कि मैं किसी भी तरीके से बीरबल से जीए सकूँ लेकिं लाश्ट में क्या होता था वो सभी आप जानते होंगे अगर आप में कॉमिक्स वगरा पढ़ी होगी तो वहाँ पर इनकी स्टोरी आपको चल देगा पता तो फिलाल तो यहाँ बात कर रहा है अगर इसमें बीरबल का नाम नहीं दिया है ठीक है तो आप्शन में आपके सामने बीरबल का नाम वो कभी भी नहीं देगा याद रखेगा कोई भी कोशन्स पूछेगा किसी भी बस्तुपाल और भद्रबाव ठीक है यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा हरी विजय चलिए बढ़ते हैं हरी विजय सूरी को अकबर द्वारा जगत गुरू की उपादी दी गई थी अब देखे कोशन जहां से यह बनता है कि किसको जगत गुरू की उपादी दी इसका नाम बताईए अगेन आपके सामने चार उप्शन होगे तो आपको राइट आंसर चूज करना है हरी विजय कहीं से भी कोई भी मौका मिले ना छोड़ो मथ अगर अगर लग रहा है में कोश्टन से बन सकता है मैं नया कोशन डिजाइन कर सकता हूं नया कोशन से बना स तो की और दीन इलाई दीन इलाई बनाने का मूल उदिश्य क्या था जो दीन इलाई जो बनाय गया था उसका मूल जो एम था इसका बेसिक एम क्या था इसका टार्गेट था विस्व बंधुत्व याद रखेगा विस्व बंधुत्व इसका मूल उदिश्य था अगला कुशन अगर अकबर नामा के छेटा जो थे मतलब वो कौन थे अकबर की गिष्वनी कथा था किसनी लिखी थी अबुल फजलनने और ये अकबर नामा अकबर नामा को तीन भागों में डिवाईड करा गए है ठीक है बढ़ते हैं कोशन नुम्बर 24 की और अकबर नामा बिल्कुल नहीं बताऊंगा आपको में इसका राइट अंसर क्या है ठीक है अकबर नामा पीछे अभी हुआ है कुस्टेम बेरे कोशन नुम्र 18 में अब 24 में आगे न आ गया ठीक है जो भी इस बुक में कोशन रि कि हल्दी खाटी की लड़ाई जो वार हुआ था किन के बीच हुआ था यह हुआ था अकबर और राना परताप सिंग के बीच में कोशन नुम्र और हाँ चलिए बात करता हूं कि मैं हल्दी खाटी कम हुआ था यह वार हुआ था यह कब हुआ था गरिन पैन से मैंने रहा परताप और अकबर सेनाओं के बीच में बढ़ते हैं कोशन नमर्ट 26 की और कि गुजरात विजय की यादगार में याद स्वेरूप में अकबर ने निमलिकित में से किसका निर्माण कराया उसका निर्माण कराया उसका राइट आंसर था बुलंद दरवाजा कोशन नमर् 308 है मुगल परसासन विवस्ता में मंसबदारी परणाली को किसने प्राण किया था यह करा था अक्बर ने अब बात करते हैं हम लोग की मंसबदारी परणाली क्या होती है lijकिर किसने प्राडम करा था अकबर ने अकबर ने प्राडम करा था और लेकिन ये आखिर कार यी है क्या बहुत तो नायम ने ठीक है तो बताता हूं आपको इस पर था कि अंकर का दर्फ्चुरी क्या होता है कि उन व्यक्तिकों समराज द्वारा एक पद परदान करा जाता है जो के बोलेंगे जैसे कि पत्था मंसब एक डेजिनेशन थी पोस्ट थी उस पोस्ट में जो व्यक्ति बैठेगा उसको बोलते है मंसबदार ठीक है अकबर की मंसबदारी विरस्था मंगोल नेता चंगेश खां की दस्तमलब पनावी पर अधारित है अब यहां से एक कोशन बनता कि मंसबदारी जो प्रथा थी वो किसकी कारवन कॉपी है किसकी नकल है इस तरह से अपसे एकजाम में पोस्ट था तो आपको याद अखना है मंगोल नेता चंगेश खां की दस्तमलब पनाली पर अधारित यह थी क्या मंसबदारी कोशन नमर 29 है मंसबदारी जो पनाली थी उसको किसने आरम करा था प्रारम करा था यह करा था अकबर ने बढ़ते हैं कोशन नमर 30 के ओर कोशन नमर 30 हमारे सामने इस वीडियो का लास्ट कोशन है कि किसने मंसबदारी जरस्ता का सूतरपात किया था इसका राइट आंसर होगा अकबर देखिए मंसबदारी जहां भी अंसर के स्क्रिप्ट नहीं करेंगे इसी के साथ मैंले तो आपसे अलविदा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्रीज इसको लाइक करेंगा और जो भी फ्रैन आपके आपको बाज़ु में उसके बेल आइकन उसके बेल आइकन पर किल्क करना ना भूलें अगर आप बेल आइकन पर क्लिक करतें हैं तो तुरंध आपको विलेए इस चैनल पर कोई बी वीडियो अपलोड होगा उसके नौटिफिकेशन और आगर यह बुक आप परचिस करना चाह इस विडियो के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से या अब study कर सकते हैं, जै आपसे अगर आपने नोट्स नहीं बनाए हैं, तो यही एक आपके पास एक option है, कि वीडियो को दुबारा से पिले करिए और अपने नोट्स बनाइए क्योंकि 90 परसेंट जो कोश्शन्स आते हैं आपके प्रिवेस एक्जाम में ही से ही पूछे जाएंगे तो प्रिवेस एक्जाम में पूछे गए कोश्शन्स पे फोकस करिए चाहिए आप आप math के questions करते हैं, चाहे अप English के questions करते हो, GS के या फिर reasoning के, basic chapter आपने पड़े होने चाहिए, देखिए GS में आपका basic chapter कुछ नहीं होते हैं, direct आप year के questions उठा करके उनको याद कर सकते हैं, ठीक है, bye bye, take care, and all the best.